दोस्तों, गर्मियों का सीज़न चल रहा है। अब इस सीज़न में दस्त लगना, टट्टियाँ लगना और diarrhoea और dysentery जिसको बोल देते हैं, बहुत सी आम बात है और लगभग इससे बहुत सारे लोग परेशान भी हैं। तो इस वीडियो के अंदर जो मैं आपको टिप्स दे रहा हूँ, इसको आप जानकर बहुत ही जल्दी अपने आप को ये जो गर्मियों की बीमारी है, diarrhoea होना, दस्त लगना, टट्टियाँ लग जाना, बच्चों के अंदर, बुजुर्गों के अंदर पेट फूला रहना, पेट दर्द है, इससे बहुत ही जल्दी घरेलू उपाय करके आप बिना साइड इफेक्ट के इस उपाय से आप ठीक हो पाएंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहले हम जान लें कि diarrhoea और dysentery में फर्क क्या है ताकि आपको पता लग जाए। diarrhoea हम बोल देते हैं कि लूज और रनी स्टूल को, कि जिसके अंदर जो आपका जो मल है वो थोड़ा सा लूज आता है, ढीले में आता है और बार बार आपको कम से कम एक से तीन बार जाना पड़ता है। इसको हम diarrhoea की कैटेगरी में ले लेते हैं कि आपका पेट खराब हुआ है। इसके साथ काफ़ी सारे लोगों को उल्टी आने जैसा महसूस होता है, पर ये इतना ज़्यादा नहीं होता है। क्रैम्पिंग या उनके पेट के अंदर दर्द शुरू हो जाता है। इसका एक कारण हो सकता है कि आपको ये दिक्कत क्यों हुई है, या तो आपको काफ़ी सालों से टाइफाइड की इन्फेक्शन बार बार हो रही है, आप उसको भूल गए हैं, पर टाइफाइड की इन्फेक्शन वो पेट की बीमारी है, बुखार की बीमारी नहीं है। तो इसके सूक्ष्म जीवाणु टाइफाइड के ये पेट में पड़े होते हैं, जिसकी वजह से आपको गर्मियों में दस्त लगना महसूस होता है। और कई लोगों को, काफी सारे लोगों को आईबीएस हो सकता है, इरिटेबल बाउल सिंड्रोम है, ये एक बहुत पुरानी बीमारी है कि उनको काफी सालों से दस्त लगते आ रहे हैं। तो कुछ लोगों को विटामिन बी की वजह से भी diarrhoea जैसे लक्षण आ सकते हैं। विटामिन बी की कमी अगर उनके शरीर में हो जाए तो ये सारे ब्लड टेस्ट से पता लगेंगी बीमारियां कि diarrhoea तो नहीं हो गया। dysentery हम उसको बोल देते हैं जिसके अंदर बार बार पांच पांच दो दो मिनट बाद आपको मल के लिए जाना पड़ता है, टॉयलेट जाना पड़ता है, उसके साथ बुखार आता है। ये बहुत खतरनाक किस्म है diarrhoea की। ये लगभग माना जाता है कि बैक्टीरिया की आगे इन्फेक्शन जब ज्यादा बढ़ जाती है तब होता है। इसके साथ बुखार आता है, बार बार जाना पड़ता है, बहुत ज्यादा पेट में मरोड़ जिसको बोलते हैं दर्द उठता है और उल्टियां भी लग जाती हैं काफी सारे लोगों को। अगर इसको कंट्रोल ना किया जाए, कोई उपाय इसका ना किया जाए, काफी सारे लोगों को आंतों में सूजन आकर खून भी आने लग जाता है दस्त के साथ। तो ये ज्यादा खतरनाक है diarrhoea से। इसके कुछ दो चीजें हैं जिनकी वजह से ये आपको हो सकता है। एक तो फूड पॉइजनिंग, आपने कुछ खाना ऐसा खा लिया है जिसने आपके अंदर जहर बना दिया तो उसको शरीर ने बाहर तो निकालना ही है। दूसरा है फूड एलर्जी। काफी सारे लोगों के साथ ये जो इशू है dysentery का बहुत सारे लंबे समय से चले आ रहा है, तो उसका एक कारण फूड एलर्जी हो सकता है। आपको किसी खाने पीने वाली चीज से एलर्जी है, गेहूं से, दूध से, मक्के से, सोया से, तो ये जांच से इसका आप पता लगा सकते हैं अगर काफी सालों से चला आ रहा है तब।
अब चलते हैं इसके घरेलू उपाय की तरफ। इसका जो सबसे पहला जो घरेलू उपाय है वो है गोंद कदीरा। इसको टैगेकंथ गम बोल देते हैं। इसकी ऊपर मेरी स्पेशल वीडियो भी है चैनल पर, वो भी आप देख सकते हैं, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। गोंद कतीरा क्या होता है, इसकी तासीर होती है ठंडी। तासीर ठंडी होने का मतलब साइंटिफिक लैंग्वेज में बोल दिया जाता है कि इसके अंदर बहुत सारे मल्टीविटामिन, न्यूट्रिशन, कैल्शियम, मैग्नीशियम, बहुत सारे तत्व है जो आपके शरीर के अंदर जैसे आप मल्टीविटामिन कैप्सूल खाते हैं वैसे काम करता है, तो इसलिए इसको तासीर ठंडा बोल देते हैं। गोंद कतीरा का एक चम्मच है, 200 सौ एम एल पानी के अंदर आप डाल दें, कम से कम पाँच से छह घंटे इसको छोड़ दें। उसके बाद ये अपना पूरा उसके अंदर घुल जाएगा, पूरा फूल जाएगा। उसके अंदर से फिर एक से तीन चम्मच लेके आप एक कप पानी के अंदर घोल लिया करें, उस एक गिलास में इसे गोंद कतीरे के तीन चम्मच लेकर, और दिन में कम से कम एक से तीन बार लें। तो इससे आपका पेट भी शांत हो जाएगा, जो पेट के अंदर जलन थी वो भी ठीक हो जाएगा, और जो दस्त से कमजोरी लग रही थी आपको वो भी इससे बहुत बढ़िया रिकवर होगी। दूसरा है ग्राइप वाटर। ग्राइप वाटर होता है कि ये एक तरह की आयुर्वेदिक हर्बल प्रेपरेशन है जो काफ़ी सारे लंबे समय से तैयार होती आ रही है। इसके अंदर आयुर्वेदा के अनुसार बहुत सारी ऐसी मेडिसिन डाली जाती हैं कि जो आपके पेट के अंदर इन्फेक्शन है, आपके पेट के अंदर कोई ना कोई दिक्कत चल रही थी, काफ़ी समय से सोजिश चल रही थी, खास करके इसको बच्चों के लिए, जो छोटे बच्चे हैं उनके लिए तो ये रामबाण दवा माना जाता है पेट की तकलीफों के लिए। पेट में दर्द है, उनको बार बार दस्त लग रहे हैं, पेट खराब हो रखा है, उनको भूख नहीं लग रहा है या उनको दूध हजम नहीं हो रहा है, तो उनके लिए रामबाण दवा। इसके अंदर देखा गया है कुछ ऐसी मेडिसिन है जैसे सौंफ है, ये पेट की गैस को, पेट के अफारे को ठीक करती है। जिंजर है, ये आपके अंदर बदहजमी हो जाए उसके अंदर बाद पेट में कोई दिक्कत आती है उसको ठीक करती है। लिकोराइस है, मलट्ठी है, ये एंटीबैक्टीरियल है और एंटी पैरासिटल है। कभी कभी क्या होता है बच्चों के पेट के अंदर कीड़े हो जाते हैं, कोई ना कोई उनके शरीर के अंदर जीवाणु घुस जाता है, तो उसको मारने के लिए लिकोराइस है जो मलट्ठी है बहुत बढ़िया काम करती है। तो इसका प्रेपरेशन ऐसा है, ये एक तरह का एंटीवायरल एंटीबायोटिक नेचुरल है, तो इसको बड़े लोग भी यूज कर सकते हैं, बच्चे भी, छोटे से छोटे बच्चों को भी देते हैं। भारत के अंदर जो माएँ हैं इस दवा के बारे में जानती हैं लगभग। तो इसको देना कैसे है, एक चम्मच इसका एक कप पानी में घोल लें और इसको लगभग आधे आधे घंटे बाद, पंद्रह पंद्रह मिनट बाद पाँच छः बार दें। उसके बाद दिन में तीन चार बार और दे दें, दो दो घंटे के बाद। तो आप देखेंगे रेगुलर देंगे तो बच्चों के अंदर उनकी भूख भी बढ़ेगी, उनकी जो दस्त की शिकायत थी वो भी दूर होगी और उनकी और भी सेहत से जुड़े हुए सुधार होंगे। तो बड़े लोग भी ऐसे ही अपना सकते हैं इसको। बड़े लोग इसके दो चम्मच हैं वो एक कप के अंदर मिक्स कर लें, या 200 सौ एम एल का जो बॉटल ले लें पानी की, उसके अंदर तीन चार चम्मच इसके डाल लें। गर्मियों में वो लेते रहेंगे इसको बड़े लोग भी, तो वो दस्त से बचे रहेंगे, पेट की दिक्कतें भी उनकी ठीक रहेगी, जलन गैस वगैरह भी उनकी ठीक रहेगी। तो ग्राइप वाटर आप यूज कर सकते हैं। तीसरी जो इसके अंदर मेडिसिन है वो है जिंजर।
जो अदरक है उसके रस के अंदर है बैक्टीरियासाइडल प्रॉपर्टी है कि वो बैक्टीरिया जीवाणुओं को मार सकता है। दूसरा, ये पेट को शांत करने का काम करता है, डाइजेशन को इम्प्रूव करता है। काफ़ी बार क्या होता है कि जैसे हमने डिस्कस किया कि फूड पॉइजनिंग की वजह से आपको दस्त लग जाते हैं, तो ऐसी कंडीशन में जो अदरक का रस है वो बहुत ज़्यादा कारगर है। अदरक का रस आप एक चम्मच ले लें, लगभग एक कप पानी के अंदर इसको मिक्स कर लें, तो इसको आप पी लें एक कप पानी को। तो इससे क्या होगा, ये पानी थोड़ा सा गुनगुना होना चाहिए, उबलता हुआ गर्म नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा गुनगुना पानी, ठंडा ना हो। तो इससे एक तो आपकी डाइजेशन इंप्रूव होगी। आप हर एक घंटे बाद दो तीन बार ऐसे कप लेंगे तो आपकी diarrhoea dysentery में आपको लाभ मिलेगा, पेट की बदहजमी जो हो रही थी वो भी आपकी ठीक होगी और ओवरऑल आपकी सेहत के अंदर बहुत बढ़िया सुधार आएगा और आपके अंदर कुछ थोड़ी सी लगेगी जान सी डल गई आपके अंदर। तो ये आप अपना सकते हैं। कुछ ध्यान इसके अंदर आपने और देने हैं। इलेक्ट्रोलाइट आपको O R S solution medical halls पे सभी जगह पे आम मिल जाएगा, किराना स्टोर पे भी, उसको पीना शुरू कर दें। जो हैवी फूड है जैसे पेस्ट्री है, कोई ऐसे खोआ है, पनीर है, और जो हमें जिसको बोल देते हैं देसी घी है, लस्सी है, मक्खन है, ऐसे भारी खाने नहीं खाने हैं, बाहर से तला भुना हुआ नहीं खाना है। शुगर चीनी इसके अंदर बिल्कुल बंद रखनी है आपने। बकरी का दूध इसमें आप इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत सारा कारगर है ये, पैरासाइट बैक्टीरियासाइडल है ये। गाय का दूध आप उन दिनों में इस्तेमाल कर सकते हैं। नॉन वेज इसमें बिल्कुल इस्तेमाल ना करें इन दिनों में। मीट है, मछली है, अंडा है, ये बंद रखें आपने। मिक्स वेज सूप्स आप ज़्यादा से ज़्यादा लें ताकि अंदर एंटीऑक्सीडेंट आपकी शरीर के अंदर बढ़े और आपका बॉडी डिटॉक्स हो, गंदगी शरीर से बाहर निकले, आप स्वस्थ हो जाएं। कुछ दालें हैं लगभग सारी बंद रखें, बंद गोभी इसके अंदर बंद रखें और फूल गोभी भी इसके अंदर बंद रखें इन दिनों के दौरान जब तक आपको दस्त ठीक नहीं होते। और हर चीज है लगभग उबाले हुए पानी में ही तैयार करें खाने की, ये बहुत जरूरी है क्योंकि कभी कभार गंदे पानी के अंदर टाइफाइड की इंफेक्शन होती है जो आपकी बीमारी को और ज़्यादा बढ़ा देगी। अब एक होम्योपैथिक मेडिसिन भी है, अगर आपको पता नहीं लग रहा है कि आप लंबे समय से आपके साथ ये इशू चल रहा है diarrhoea का, dysentery का, आपने टेस्ट नहीं करवाया कि फूड एलर्जी है, फूड पॉइजनिंग है, आईबीएस तो नहीं है, विटामिन बी तो लो नहीं है, विडाल तो नहीं है, ये टेस्ट नहीं कराया, ये कंडीशन आपके लंबे समय से चल रही है, कई सालों से आपके साथ ऐसा हो रहा है कि आप बार बार टॉयलेट जा रहे हैं। तो एक होम्योपैथी मेडिसिन है अलोज 200, आप इन तीनों हालतों में भी ये मेडिसिन यूज कर सकते हैं, आपको पूरा फायदा मिलेगा। अलोज 200 है, ये 40 नंबर की गोलियों के ऊपर जो सफेद गोलियां होती हैं, मीठी गोली जिसको बोल देते हैं, उसके अंदर आपने तैयार करवानी है और दो ग्लोब्यूल की डोज रखनी है इसकी। ज्यादा इन्फेक्शन है तो 15-15 मिनट बाद इसकी दो गोलियां तीन बार ले लें, उसके बाद आधे आधे घंटे बाद ले लें, फिर घंटे घंटे बाद ले लें, आपको लगभग एक दो घंटे के अंदर आराम मिल जाएगा। तो इसको दिन में तीन चार बार आप कंटिन्यू ले सकते हैं। अगर कम इन्फेक्शन है दिन में तीन बार लें, पंद्रह पंद्रह मिनट बाद दो दो गोलियां लेने की जरूरत नहीं है।
ये आपको बहुत ज़्यादा लाभ करेगी। तो इसके बिना भी मेरे चैनल पर और वीडियोस हैं जो आपको इससे रिलेटेड देखनी चाहिए। एक तो है नेचुरल एंटीबायोटिक पे, उसका लिंक मैं आपको दे दूंगा वीडियो खत्म होने के बाद। एक है वर्म इन्फेस्टेशन पे, कभी कभार पेट के अंदर कीड़े होने से भी ऐसी दिक्कत आ जाती है। तो ये दोनों वीडियोस आपकी स्क्रीन पे दिखेंगी, आप इनको भी देखिएगा ताकि आपको और ज़्यादा फायदा मिल सके। तो इसके बिना भी मेरे चैनल पर बहुत सारे हेल्थ टॉपिक्स पर वीडियोस आया, गठिया, allergy, asthma, brain tumour, cancer, किसी के हार्ट के वाल्व खराब है, हार्ट की एफिशिएंसी कम है, कैसे जिसका इस बीमारी का कभी भी कोई भी इलाज नहीं हो पाया उसका आप होम्योपैथी से इलाज कर सकते हैं। और डायबिटीज़ और थायराइड का भी परमानेंट आप होम्योपैथी से इलाज कर सकते हैं। सारी वीडियोज़ मेरे चैनल पर अवेलेबल हैं, आप जरूर देखिएगा, अपनी नॉलेज बढ़ाइएगा। लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को रेड कलर का बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लें, बेल को दबाकर नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि आप तक ऐसी साइंटिफिक बेस्ड वीडियो बिल्कुल हिंदी भाषा में हर रोज पहुंचती रहे। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए।